नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की डिस्कस में। आज की डिस्कस में अपन बात कर लेंगे रीट 2020 की परीक्षा को लेकर। हालांकि यहाँ पे गोविंद सिंह डोटासरा जो शिक्षा मिनिस्टर हैं अपने राजस्थान के, उनके द्वारा ये कहा गया था कि 2 सितंबर को ये परीक्षा करवाई जाएगी। मैं बात कर रहा हूँ, नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं हुआ रीट 2020 की। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं वन बाई वन। शिक्षकों के लिए इकतीस हज़ार पदों के लिए होने वाली दो सितंबर को जो पात्रता जाँच जांच है, अगर बात करूँ राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट का नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं हुआ। 10 लाख से अधिक बेरोजगार जो है संशय में बने हुए हैं। अभ्यर्थियों ने रीट नोटिफिकेशन सिलेबस और भर्ती के वेटेज तय कर राज्य सरकार से स्थिति स्पष्ट करने की मांग की है। गत जनवरी की अगर बात करें तो 2 सितंबर की यहाँ पे परीक्षा की दिनांक रखी गई थी, करवाने की बात कही गई थी। शिक्षा राज्य मिनिस्टर गोविंद सिंह डोटासरा ने पिछले माह 2 सितंबर को करवाने की भी बात यहाँ पे कही गई थी। उसके बाद में तीन महीने पहले नोटिफिकेशन जारी की जारी करने की बात कही थी, कही थी और जून तक नोटिफिकेशन नहीं निकालना, तो अगर मान लो इस भर्ती के ऊपर जून, हालांकि मई चल रहा है, जून के ऊपर नोटिफिकेशन नहीं निकाला जाता है जून महीने में, तो ये भर्ती आगे जाने के आसार सौ प्रतिशत बने रहेंगे। यानी दो सितंबर को ये भर्ती किसी भी हालत में नहीं हो सकती। तो अभ्यर्थियों को कहना है कि किसी प्रकार से भी कैसे भी करके इसका पहले नोटिफिकेशन रिलीज किया जाए, उसके बाद में उसके एप्लीकेशन मंगवाए जाए, यानी एप्लीकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन भरवाए जाए। तो ये अपने पास में आज रीट 2020 से संबंधित इंफॉर्मेशन जी जो मैंने इस वीडियोस के माध्यम से समझाने की कोशिश की। और ये भी कहा गया कि जो रीट के ऊपर जो अंतिम बैठक इस सप्ताह के अंत तक यहाँ पे कर ली जाएगी, यानी रीट के ऊपर एग्जामिनेशन कैसे होगा, उसका सिलेबस लेवल वन लेवल टू के लिए क्या रखा जाएगा, उसकी जो बैठक है वो इसी वीक इसी सप्ताह यहाँ पे कर ली जाएगी। तो ये अपने पास में रीट 2020 से संबंधित इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने इस वीडियोस के माध्यम से करने की कोशिश की। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा हुआ, तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब बेल आइकन्स को भी दबाएं ताकि आप लोगों का सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच सके, और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करें ताकि आप लोगों का सहयोग हमें मिल सके। Thank you.